हेलो गाइस, welcome back. स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर, जहां पर फिर से आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं stock market की अपडेट्स के बारे में। हमेशा की तरह आज का वीडियो भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो आज के इस वीडियो को शुरू करने से पहले इस वीडियो को कर देना लाइक, शेयर। इसी के साथ साथ अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करो। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिया ना, तो शुरू करते हैं आज की वीडियो को। टाटा ग्रुप इंडिया में 7.4 लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट करने वाला है और स्टैब्लिश करने वाला है सेमीकंडक्टर का प्लांट। 2023 के आसपास टाटा ग्रुप जो है वो सेमीकंडक्टर्स को मैन्युफैक्चर करेगा। और अगर मैं रिसेंट डेज की बात करूँ तो रिसेंटली सेमीकंडक्टर का इस्तेमाल बहुत सारी जगह पर किया जाता है और इंडिया में सेमीकंडक्टर का इंपोर्ट करना पड़ता है। तो टाटा मोटर के इतने बड़े इन्वेस्टमेंट के बाद सेमीकंडक्टर जो है इंडिया में काफी ज्यादा चीप हो जाएंगे और अवेलेबल हो जाएंगे। अगर आपने टाटा ग्रुप के शेयर्स में इन्वेस्टमेंट किया है तो मुझे जरूर बताना कि कौन से शेयर में इन्वेस्टमेंट किया है। अदानी टोटल गैस को इंडिया के आठ स्टेट में आठ साल तक इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल के चार्जिंग पॉइंट को बनाने और मेंटेन करने का कॉन्ट्रैक्ट मिल चुका है। इसके वजह से आने वाले टाइम पीरियड में अदानी टोटल गैस के शेयर्स की प्राइस काफी ज्यादा बूम करेगी। और अगर आप लोगों ने हाल ही में इस कंपनी के शेयर प्राइस को ऑब्जर्व किया है तो यहाँ पर बहुत ही अच्छे रिटर्न देखने को मिले हैं। तो अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो लॉन्ग टर्म में आप काफी अच्छे रिटर्न कमाएंगे। गोल्डमैन सैक की एक रिसर्च रिपोर्ट का कहना यह है कि 2025 तक पाकिस्तान की इकोनॉमी भी सिक्स्थ लेवल तक पहुंच सकती है, मतलब दुनिया की सबसे बड़ी इकोनॉमी में छठवें नंबर पर। लेकिन पाकिस्तान की अभी की सिचुएशन को देखकर ऐसा नहीं लगता है कि पाकिस्तान की इकोनॉमी 2075 तक सिक्स्थ नंबर तक पहुंचेगी। और इसके ऊपर आपका ओपिनियन क्या कहता है मेरे साथ जरूर शेयर करना कमेंट सेक्शन में। टेस्ला के सीईओ एलॉन मस्क का कहना है कि अगर यूएस फेडरल बैंक ने एक बार फिर से इंटरेस्ट रेट को इंक्रीज किया तो इसका मतलब ये कंफर्म है कि आने वाले टाइम पीरियड में रिसेशन बहुत ही ज्यादा तेजी से हिट करेगा। ग्लोबल मार्केट में ऐसी बहुत सारी कंपनीज हैं और ऐसे बहुत सारे रिसर्च फर्म है जो कहते हैं कि 2023 में रिसेशन बहुत तेजी से हिट करेगा और मार्केट में महंगाई बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। तो इसी चीज को इंश्योर करते हुए और अपना ओपिनियन रखते हुए एलॉन मस्क ने ऐसा कहा है। अब देखने वाली बात यह होगी कि फेडरल बैंक कितनी बार इंटरेस्ट रेट को हाइक करता है और अगर हाइक भी करता है तो कितना हाइक करता है, क्योंकि इस चीज का अल्टीमेट इंपैक्ट इंडिया की इकोनॉमी पर भी पड़ता है। अगर आपने कल्याण ज्वेलर्स के शेयर्स में इन्वेस्टमेंट किया है तो आपके लिए बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि आने वाले टाइम पीरियड में लॉन्ग टर्म में आप कल्याण ज्वेलर्स के शेयर से काफी अच्छे रिटर्न्स कमा सकते हो, क्योंकि कल्याण ज्वेलर्स ने अपने बिजनेस को डाइवर्सिफाई किया है और कल्याण ज्वेलर्स ने 2023 में 22 नए स्टोर्स ओपन करने की प्लानिंग की है। ज्यादा स्टोर होने का मतलब यह है कि कंपनी का रेवेन्यू ज्यादा होगा और कंपनी का रेवेन्यू ज्यादा होगा तो डेफिनेटली शेयर्स की प्राइस भी इंक्रीज होगी, इसीलिए आपकी इन्वेस्टमेंट पर आपको बहुत अच्छे रिटर्न मिलेंगे। हाल ही में इंडिया के prime minister Narendra Modi ji White House में एक मीटिंग अटेंड कर कर आए हैं और व्हाइट हाउस के ऑफिशियल का ये कहना है कि इंडिया की इकोनॉमी जो है वो अमेरिका के साथ नहीं बल्कि अमेरिका से आगे भी निकल सकती है, क्योंकि मार्केट के बहुत सारे रिसर्च एनालिस्ट ने ये प्रेडिक्ट किया है कि आने वाले टाइम पीरियड में इंडियन इकोनॉमी की जो ग्रोथ है वो काफी ज्यादा होगी। तो डेफिनेटली अगर आप कहीं पर इन्वेस्टमेंट भी करना चाहते हैं तो आपको इंडिया में ही इन्वेस्टमेंट करना है। इंडिया के ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर नितिन गडकरी जी ने 2023 के लिए प्लान किया है 12,200 किलोमीटर तक के रोड बनाने का, और वहीं 2022 की अभी तक की बात की जाए तो 2022 में अभी तक 4,700 666 किलोमीटर के रोड्स बन चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, इंडिया डेवलप हो रहा है। और गवर्नमेंट के इस प्रोजेक्ट की वजह से अगर आप लोगों ने ऑब्जर्व किया है stock market में तो सीमेंट के शेयर्स भी काफी ज्यादा तेजी से ग्रो कर रहे थे। आने वाले टाइम पीरियड में इंडिया ड्रोन हब बनने वाला है और यहाँ पर इंडिया में सबसे ज्यादा मैन्युफैक्चर होने वाले हैं ड्रोन। और इसी की वजह से इंडिया में फाइनेंशियल ईयर 2023 में बहुत सारी जॉब्स क्रिएट होगी और इनकी सैलरीज भी कम नहीं होगी, सैलरीज भी लाखों में होगी। नितिन गडकरी जी ने एलॉन मस्क को टेस्ला को इंडिया में लॉन्च करने के लिए एक कंडीशन दी है। वो कंडीशन ये है कि अगर एलॉन मस्क को इंडिया में टेस्ला को लॉन्च करना है तो इंडिया में ही मैन्युफैक्चर करनी पड़ेगी टेस्ला को, नहीं तो नितिन गडकरी जी ने कंप्लीटली ये कह दिया है कि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो इंडिया में लॉन्च नहीं कर पाएंगे और अगर आप लॉन्च करना चाहते हैं तो आपको ज्यादा टैक्सेस पे करने पड़ेंगे। अगर टेस्ला इंडिया में प्रोड्यूस होती है तो यहाँ पर बहुत सारे लोगों को जॉब अपॉर्चुनिटी मिलेगी। तो आपको क्या लगता है, टेस्ला इंडिया में आनी चाहिए नहीं आनी चाहिए? आपका ओपिनियन क्या कहता है मेरे साथ जरूर शेयर करना कमेंट सेक्शन में। अगर आपको stock market से पैसे कमाने हैं तो आपको एक नियम हमेशा याद रखना है, सस्ता खरीदो महंगा बेचो। paytm ने जब मार्केट में अपने शेयर्स लिस्ट किए थे तब two thousand one hundred and fifty rupees के आसपास लिस्टिंग हुई थी, लेकिन अब जब कंपनी के शेयर्स गिरते जा रहे हैं गिरते जा रहे हैं तब कंपनी ने बायबैक डिक्लेयर किया है और इस बायबैक की वैल्यू भी सिर्फ सिक्स हंड्रेड रुपीज है। मतलब यहाँ पर साफ दिखाई देता है कि paytm ने अपने शेयर्स को महंगे प्राइस पर बेचा है। तो यहाँ पर साफ-साफ दिखाई देता है और बहुत सारे लोगों का यही मानना है कि paytm ने हमारे साथ धोखा किया है। paytm ने हम लोगों को शेयर्स दिए टू थाउजेंड रुपीज के आसपास और अब जब खरीदने की बारी आई तब सिक्स हंड्रेड रुपीज पर खरीद रही है। अगर paytm ने वैल्यूएशन पहले ही सही रखी होती तो paytm के शेयर्स मार्केट में इतना नहीं गिरते। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने Money Market में ट्रेडिंग करने के लिए नया टाइम टेबल लॉन्च किया है। अब से Money Market इंस्ट्रूमेंट में ट्रेडिंग होगी सुबह नौ बजे से लेकर शाम को पांच बजे। कोरोना वायरस पैंडेमिक के पहले भी ये टाइमिंग यही था और जब कोरोना वायरस पैंडेमिक आया तब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने इस टाइमिंग को चेंज कर दिया। अब सारी सिचुएशन सॉल्व हो चुकी है तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने इस टाइम को फिर से एक्सटेंड कर दिया है। क्रेडिट सुइस की एक रिपोर्ट का ये कहना है कि sbi के शेयर्स आने वाले टाइम पीरियड में सात सौ तीस रुपए के लेवल को क्रॉस कर सकते हैं और क्रेडिट सुइस ने बैंक ऑफ बड़ौदा के लिए यह कहा है कि बैंक ऑफ बड़ौदा के शेयर्स भी टू ट्वेंटी रुपीज तक जा सकते हैं। और अगर मैं स्टैटिस्टिक्स की बात करूँ तो ये सेवनटीन टू एटीन परसेंट का राइज है। तो क्रेडिट सुइस की रिपोर्ट के मुताबिक अगर आप यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको सेवनटीन टू एटीन परसेंट के ज्यादा रिटर्न कमाने को मिलेंगे। तो आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं। होप करता हूं कि आज की वीडियो का कंटेंट आपको वैल्यूबल लगा होगा।